दोस्तों, कैसे एक बार rishi kapoor ने amitabh bachchan की फ्लॉप फिल्म का मजाक उड़ाया था। दरअसल 1977 में सलीम जावेद की लिखी कहानी पर ईमान धर्म नाम की फिल्म आई थी, जो फ्लॉप हुई थी, जिसके बाद rishi kapoor ने javed akhtar के घर जाकर उनके मुंह के सामने उनकी फिल्म का मजाक उड़ाया था। rishi kapoor ने अपनी किताब में इस किस्से का जिक्र करते बताया था कि मैंने अमर अकबर एंथनी में काम किया था, जिसने बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त कमाई की थी, जबकि सलीम जावेद की ईमान धर्म फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह से फ्लॉप रही। लोग कहने लगे कि सलीम जावेद की फिल्म फ्लॉप हो गई। ये पहली बार था कि सलीम जावेद की कोई फिल्म इतनी बुरी तरह से पीट गई थी। फिर डायरेक्टर मनमोहन देसाई के एक असिस्टेंट ने rishi kapoor को एक आइडिया दिया कि उन्हें javed akhtar से मिलकर उनकी फेलियर का जश्न मनाना चाहिए। rishi kapoor ने कहा कि उसने मुझे कहा कि जावेद सबकी बजाता है, अब चलो ईमान धर्म के लिए उसे चिढ़ाते हैं। फिर मैं जावेद साहब के घर गया, उन्होंने हमारा वेलकम किया, ड्रिंक्स पिलाई, फिर मौका देखकर हमने उन पर तंज कसना शुरू कर दिया। हमने कहा सरकार ईमान धर्म तो फ्लॉप हो गई। मैंने ये वर्ड्स कई बार बोले, हालांकि उन्होंने इसे अच्छी तरह से लिया और हमारे तानों को बुरा नहीं माना। हालांकि उन्होंने ये भी कहा कि सरकार हमारी तो एक फिल्म फ्लॉप हुई है, तुमने तो फ्लॉप फिल्मों पर पूरा ग्रंथ लिख लिया है। यानी दोस्तों rishi kapoor की कई फिल्में फ्लॉप हुई है।